एक बहुत बड़ी ख़बर निकल कर सामने आ रही है दिसा सालियान के दोस्त स्टीप पिंटो के मौत हो गई है स्टीप पिंटो के अचानक इस तरह हुई मौत पर लोगों का कहना कि उसे कार अक्सिडेंट में मरवाया गया है Stie初 Pinto की मौत नहीं हो धे बलकि यह एक प्लान मर्ढ़ है दिशा सालियान की मौत के बाद Stie初 Pinto काफी निरास थे और Instagram और Facebook पर Post डाल दे थे साथ ही Stie初 Pinto ने 24 में 4 नाम भी लिए थे सहद उन्हें इस case के बारे में कुछ पता था और फिर अचानक Steve Pinto की मौत हो जाती है स्क्रीन पर दिख रहे हैं ये सक्स Steve Pinto है जिनकी कार अक्सिडेंट में मौत हुई है और Steve Pinto ने दिशा सालियान की ये फोटो पोस्ट करते हुए हैस्टेक के साथ कुछ कहा था Steve Pinto डारेक्ट कुछ नहीं बोलते थे वो अपनी बात हर पोस्ट में इसारो इसारो में किया करते थे इसके लिए वो हैस्टेक यूज किया करते थे और यहां Steve Pinto कुछ बताने की कोशिस कर रहे हैं हैस्टेक के साथ उन्होंने लिखा है और येन माई बेस्ट फ्रेंड नो अफेर फिर कुछ नंबर दिया है उसके आगे हैस्टेक के साथ लिखा है कॉल, स्विट हार्ट, दादर, फिप्टेन, इयर, बॉइफ्रेंड, फिर लिखा है, चेक, नो स्लिप, नो स्लिप यानि यहाँ वो स्लिप होके नहीं गिरी थी, इसके लिए लिखा होगा सर्थ, फिर उसके आगे हैस्टेक के साथ लिखा है, क्राइम ब्रांच, मुंबई, ब आठ जून को दिसासालियान के लिए हेल्प इंडिया लिखकर पोस्ट की थी, इसके बाद भी स्टीफ पिंटो अपने फेस्बूक पर कुछ और पोस्ट डाली थी, और चार नाम भी लिये थे, वो चार नाम थे सूरज सिंग, जिसका खुलासा अभी कुछ दिनों पहले हु था कि सूरज सिंग रिया को कूपर होस्पिटल में मौचरी में लेकर गए थी, उसका नाम स्टीफ पिंटो ने जून मंत में ही अपनी पोस्ट में लिया था, इसके साथ ही स्टीफ पिंटो ने हैस्टेक के साथ में रणबीर कपूर, सल्मान खान और अक्से कुमार का नाम भी अपनी पोस्ट में लिया था, और उसके बाद खबर आती है कि स्टीफ पिंटो की अचानक एक कार अक्सिडेंट में मौत हो जाती है, तो दिसा सालियान से जुड़े लोगों की इस तरह अचानक मौत ने एक बार फिर सवाल खड़े कर दिये हैं, दिसा की मौत के बाद स स्टीफ पिंटो की मौत दोस्तों स्टीफ पिंटो की मौत पर आपकी क्या राए है कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और सुसान सिंग राजपूत से जुड़ी कोई भी नई अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधि सेयर करें तक ये न्यूज डिमेंड स्टिंग मेडिया तक पहुंख सके धन्यूज